आज हम बहुत एक important topic discuss करने वाले हैं कि जैसी हमें open work permit मिलता है उसके बाद अजारिस हम कहते हैं कि हां जी हमें health card बरवान है ठीक है जो service Ontario से बनता है जो service Canada में चले जाते हैं वहां पे नहीं बनता है service Ontario में ही बनेगा अगर आप Ontario में रहते हो मैं उन्हीं लोगों की बात कर रहा हूं ठीक है तो उससे भी पहले इक और important चीज है कि जब भी आपने service Ontario जाना है गाइस बहुत लंबी line होती है तो आपको line को like avoid करना चाहिए उसके लिए आपको appointment book करके जाना से यह बिना appointment book किये guys मत जाओ otherwise आपको दो तीन तीन गंटे line में वेट करना पड़ेगा that is actually a big deal time we waste होगा and time is money right तो गाइस यह चीजे द्यार रखना है और आज मेरे पास proper list है जो मैं service Ontario से ही लेके आया हूं start करने से पहले thank you so much बहुत like channel पर views मिल रहे है मुझे और subscribers भी बढ़ रहे है ठीक है और लोग inquiries भी आ रहे है comments भी कर रहे है share भी कर रहे है तो thank you thank you thank you so much for that आप यसी support करते रहे है okay start करते हैं तो पहला point guys है कि जो आपका job letter है वह आपका company के letterhead पर होना चाहिए ठीक है that is very important second point है guys कि जो job letter है तो यह बड़ी confusion होती है कि हम कहते है 40 hours per week लिख दिये तो automatically by default वो full time हो गया guys वो accept नहीं करेंगे ठीक है आपको full time ही वहां पर लिखाना पड़ेगा वहाँ पे अपने job letter पे तभी वो accept करेंगे अदरवाइस वो accept नहीं करेंगे अगर आपका 40 hours per week लिखा हुआ है उन्होंने तो guys वो accept नहीं करेंगे ठीक है आपने आपको approval देलवाने के लिए ठीक है this is very important तो guys next point है हाँ आपका title mention होना चाहिए कि हाँ किस title पे आप काम कर रहे हो company में तो वो तो ठीक है मुझे लगता है कि हाँ हर employer लिखके देता है employee को that should not be a big deal ठीक है उसके बाद हाँ जी गाई जो आपको employer है टाश भी लोकेट इन उंटेरियो अगर आप उंटेरियो health card के लिए आप apply कर रहे हो तो definitely वह जो आप जिसके लिए आप काम कर रहे हो वो Ontario में locate होना चाहिए make sense ठीक है यह भी हो जाएगा और yes जब से आप like full time employment आपने start किया है वो data mention करवा लेना ठीक है और guys हाँ एक permanent word ज़रूर लिखवाना है ठीक है या फिर employer को यह mention करना पड़ेगा कि हाँ like employee like employee intense to employ the employee for a minimum of six months कि हाँ employer at least आपको six month के लिए रखेगा या फिर वो पर्मेंट लिख्वा लेना उस पर तो टैस्ट भी working ठीक है कोई problem नहीं आनी चाहिए तोब लिखवाना है फूल टाइम लिखना होना चाहिए जब से आपने फूल टाइम इंप्लॉइमें इस टार्ट किया वो आपको कौई अपको कोई प्रोब्म नहीं होनी चाहिए टिक है इन केज कोई एक भी चीज मिसी है त्रस्समी वह बरफिस देंगे आपका अपका वह को और प्रूव नहीं करेंगे ठीक है तो यह चीज आपने द्यान रखने है उसके लावा गाई दो तिन पॉइंट्स हो रहे हैं कि हांजी लेटर और कॉंट्राक्ट शुड नाट भी फोटो को फोटो कोपी स्कैन इमेल और फैक्स ठीक है ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि हाँ अछिप से लेख प्रॉटेंट इस इम्पोर्टन चीज है एक थी महींने पहले गाई कर ले ट्राइक है प्राइब हम थ्यूलियो कि आपकर प्राइंट है ह। notor के मीकान है इम्यीव गोंना को डाव भी हए डिम लेकर जाना ता की दिशना का PAUL की फिर नोग से ख जाना आगो यह प्रोड चुत कि कि किसी से नहीं हो सकती ठीक है हो जाती है इसलिए वीडियो बना रहा हूं यह कि हाँ थोड़ी सी information दे दूँ ठीक है मैं अपना experience कर दूँ ठीक है ताकि आपको कोई प्रॉब्ब्म ना आए ठीक है करने से पहले अपनी चीज़ों का द्यान रखना है ठीक है अगर आपको लगता है कि हां जी यह सारी चीज़ें मेरे पास है है जॉब लेटर पर यह सब कुछ लिखा हुआ है उसके बास आपको लाइक दो तीन और प्शेन आप पासपोर्ट लेकर जा सकते हो ठीक है तो यह चीज़ें हैं क्योंकि आपको इडेंट्री दिखाने पड़े हैं आप उंटेरियों में रह रह रहे हो तो यह सब चीज़े हैं गाइस इसकी सासार वो जो चीज़ें आपका ले लेना वक पर मिट भी लेकर जाना आपने ठीक है तो दो तीन चार चीज़ें अगर आपके बस हैं तो मुझे नहीं लगता आपको भी प्रॉब्म होनी चाहिए और गाइस अगें इंकेस्ट्री और प्लीस फिल फ्री तो वहां पे भी जरुंग को कर दो तो या सकते हो इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूं ठीक है और कैस्ट्ट्ट्ट्ट्री you can mention that in comment section और आप मुझे इंस्टाइब फॉलो कर सकते हो वहां पे भी क्वेशिन पूछ सकते हो and I'll see you next time another topic another discussion till then stay safe stay calm and enjoy your day as much as you can please like comment and share करना मत भूलना क्योंकि information बहुत important है दूसरों के पास भी जानी चाहिए ठीक है thank you guys thank you so much bye bye